मन में दृढ़ता का संकल्प लेना ऐसा शब्द है जो मानव जीवन को बड़ी सीख प्रदान करता है। मानव जीवन में दृढ़ संकल्प से ऐसे कार्य भी हो जाते हैं जो साधारण जीवन में मात्र कल्पना ही की जा सकती है। जी हाँ, ऐसे ही दृढ़ संकल्प को लेकर युवा योगियों ने रामपथ गमन की ठानी और पद यात्रा भ्रमण के लिए निकल पड़े।
हम आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले बीकापुर तहसील निवासी अमित योगी और अपने छोटे भाई सम्राट योगी के साथ विगत सोलह जुलाई को अयोध्या से अपनी पदयात्रा आरंभ कर आज धार्मिक नगरी उमरिया जिले की पाली पहुंचे हैं, जहां उनका भव्य स्वागत व सम्मान भाजपा जिला अध्यक्ष दिलीप पांडे सहित नगर के गणमान्य नागरिक राजनाथ तिवारी, अमित दत्त, बसंत तिवारी, ब्रजेश तिवारी, संजय साहू सहित अन्य के द्वारा किया गया। इस दौरान दोनों योगियों के चरण धुलाए गए, साथ ही तिलक वंदन कर आरती उतारी गई। पदयात्रा कर रहे अमित योगी जी का यात्रा देर शाम घुनघुटी पहुंची, जहां भाजपा नेता अभय शिवहरे के नेतृत्व में यात्रियों का स्वागत किया गया। भाजपा नेता अभय शिवहरे ने बताया कि हमारे सौभाग्य की बात है कि आज दो योगी भगवान श्री राम के पद चिन्हों पर दर्शन के लिए निकलकर हिंदुस्तान आस्था का अलख जगाया है। हम इनके यात्रा की मंगलमय कामना करते हैं। ये यात्रा को लेकर अमित योगी ने कहा कि भगवान श्री राम हमारे आराध्य देव हैं और उन्होंने त्याग, तपस्या व बलिदान देकर राजा राम के प्रभु श्री राम कहलाए। उन्होंने चौदह वर्ष का वनवास कर किसी तरह जीवन व्यतीत किया। वह मानव जीवन में भी अनुसरण करना चाहिए। उल्लेखनीय है कि उमरिया जिले के उनकी पदयात्रा को शोभा यात्रा के रूप में विश्व हिंदू परिषद व बजरंग दल के जिला संयोजक संदीप बाधवा सोनू विश्वकर्मा ने परिवर्तित कर अपना अमूल्य योगदान दिया, जिसमें अभिषेक चौरसिया, ओम सोनी, रोहित की भूमिका उल्लेखनीय रही।
श्री अमित योगी जी आज हमारे उमरिया जिले के बिरसिंहपुर पाली नगर पहुंचे, जिनका मैं आप लोगों के माध्यम से हार्दिक स्वागत करता हूं। आप रामवत रामपथ वन गमन, जहां जहां भगवान श्री राम जी राजा रामचंद्र जी होने के बाद भगवान श्री राम हम सब के आराध्य कैसे बने, उन सभी रास्तों पर चलते हुए भगवान श्री राम के आदर्श और उनके चरित्र का बखान करते हुए उनसे लोगों को जोड़ने के लिए धर्म ध्वजा की पताका को लहराते हुए हर घर में भगवान श्री राम का उद्घोष हो, ऐसे संकल्प को सिरोधार्य करने के लिए भगवान श्री अमित योगी जी इस पथ से निकल रहे हैं और भगवान श्री राम के पथ को नमन करते हुए उनके वन गमन वाले पथ में चल रहे हैं। ऐसे अमित योगी जी का मैं हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन करता हूं। साथ ही आपकी यह यात्रा जो जुलाई महीने से आरंभ हुई और आज दिनांक तक अनवरत चल रही है, आपकी आगे की यात्रा भी भली भांति पूर्ण सफल हो, फलीभूत हो, उसी आशा और अपेक्षा के साथ मैं भगवान श्री राम से कामना करता हूं आपका आगे का मार्ग भी सरल और सहज हो और शीघ्र आप भगवान श्री राम के संदेश को हर घर तक पहुंचाने में सफल हों। इन्हीं बातों के साथ मैं एक बार पुनः उनको नमन करते हुए उनके विचारों को प्रणाम करता हूं।
अमित योगी, हमारे साथी सम्राट जी, अपना शाहगंज चौराहा मुकीमपुर, तहसील बीकापुर, जिला अयोध्या जी अपना निवास है। और ये यात्रा का मन प्रभु श्री राम जी के जो भाव और वो चौदह वर्ष का वनवास, जिसे कहेंगे कि एक कठिन तप करके भगवान श्री राम, राजा राम से भगवान श्री राम हुए। किसी महापुरुष ने कहा राम बन गए तो बन गए, तो बन गए तो क्या बन गए, तो भगवान राम बन गए। तो ऐसा भाव देखने को अयोध्या नगरी में मिलता है। चक्रवर्ती सम्राट के पुत्र भगवान राम, जो कि पूरे समाज, हिंदू जाति और मानव जाति के लिए वो उन्होंने धर्म की धरोहर के लिए कार्य किया और हम सबके प्रेरणा स्रोत बने। उसी प्रेरणा स्रोत को लेकर के ये भाव मन में आया कि राम बन गए तो बन गए तो और इतने कष्ट सहे चौदह वर्षों में, चाहे वो पद पैदल चले, जंगलों में चले, पहाड़ों पे चले, नाली और नालों में चलते हुए उन्होंने इस चौदह वर्ष के वनवास को, धूप है, छाँव है, बरसात है, वो सब उन्होंने झेला। तो वो सब इस शरीर पर हम सह सकते हैं क्या, ऐसा भाव अपने मन में भी प्रकट हुआ और वो सब कठिनाइयाँ झेलने के लिए हम सभी ने इस यात्रा का संकल्प किया।
जैसा कि हमारे दो महापुरुष अयोध्या से निकले हुए हैं और हमारे ज़िले में सोलह तारीख सोलह जुलाई से वो निकले हुए हैं और हमारे ज़िले में वो वर्तमान तीन दिन से अपने यहाँ हैं। तीन दिन से विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल उनकी लगातार रक्षा कर रहा, सेवा कर रहा, भोजन की व्यवस्था कर रहा है। ऐसे महापुरुष हमारे यहाँ आए, भगवान राम चौदह वर्ष का जहाँ जहाँ वनवास उन्होंने किया, ऐसे महापुरुष उस जगह पे जा रहे हैं। हर जगह वो अपने परिक्रमा करेंगे और इस हिंदुत्व को जगाने के लिए उन्होंने, जैसे भगवान राम वहाँ उस जन्म में उन्होंने अवतार लिया था, ऐसा लगता है कि कलयुग में भगवान राम हमारे साथ चल रहे हैं। राम लक्ष्मण की ये जोड़ी जो देखने को हमको मिल रही है, ये हमारा सौभाग्य है और काफ़ी अच्छा है कि ऐसे सार्वजनिक के आदमियों के बीच में हम चल रहे हैं और ईश्वर करे कि ये पूरी परिक्रमा उनकी पूर्ण हो और पूरे हिंदुस्तान में एक वो हिंदुत्व जगा दें। इस हिंदुत्व को जगाने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ रही है और प्रभु राम हमारे साथ हैं। इसी के साथ मैं सादर धन्यवाद।
KNN news के लिए उमरिया से प्रवीण तिवारी की रिपोर्ट।